आज हम बनाएँगे सर्दियों में खाए जाने वाला मुर्का। पहले हम महुआ को रोस्ट कर लेंगे और फिर तिल को भी रोस्ट कर लेंगे। आप सफ़ेद तिल भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम एक बाउल भुने चना के छिलके निकाल लेंगे। अब गुड़ को पिघला लेंगे और गैस को स्लो फ्लेम पर रखेंगे। चने को पीस लेंगे दरदरा और महुआ को भी दरदरा पीस लेंगे। तिल, चना और महुआ को मिक्स कर लेंगे और गुड़ में चार चम्मच घी डाल के मिक्सचर को डालकर मिक्स कर लेंगे। को खाने से शरीर की नसों की जकड़न ठीक होती है और ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहता है और जोड़ों के दर्द में आराम भी मिलता है। और हम इस मिक्सचर के लड्डू बनाकर खाएँगे या फिर आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं। For watching, like, subscribe and share the video.